बहुत स्वागत है आपका खेल का अड्डा में, मैं हूं आपके साथ सुदीप राजपूत। जी हां, आईसीसी वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस में आज का जो मुकाबला है वो पाकिस्तान और नीदरलैंड के बीच खेला जाएगा। लेकिन इससे थोड़ा हट के अगर बात करें, जिस तरीके से कल न्यूजीलैंड और इंग्लैंड का मैच होता है, जो काफ़ी लंबे समय से एक लगातार सबके मन में एक सवाल था, हर कोई क्रिकेट प्रेमी की बात कर लें, चाहे हम और जो क्रिकेट खेलते हैं उनके देशों की बात कर लें, सब ये बोलते थे कि इंग्लैंड ऐसी टीम है जो स्टार्टिंग से चढ़कर खेलती है और उसके पास नंबर दस तक बॉलिंग है, ये बॉलर है, फलाना ढिमका, कई तरीके से बातें होती थी। लेकिन बात वही हुई कि हाथी के दांत खाने की कुछ और, दिखाने की कुछ और। जिस तरीके से कल पहले तो न्यूजीलैंड के गेंदबाजों ने इंग्लैंड की बैटिंग लाइनअप को जिस तरीके से ध्वस्त किया, उसके बाद जिस तरीके से रचिन रविंद्र और डेविन कॉनवे ने मिलकर जो एक लंबी साझेदारी दो सौ तिहत्तर रनों की रिकॉर्ड साझेदारी की, उस तरीके से यानी कि उससे इंग्लैंड की टीम पूरी तरीके से बिखर गई और उसको समझ ही नहीं आया कि गेंदबाजी करे तो कहाँ करें। हालांकि स्टार्टिंग में जो इंग्लैंड की बॉलिंग है उसमें बढ़िया काम हुआ, अपने पहले गेंद पर विलियम आउट हुए उसमें, यानी गोल्डन डक पे आउट हुए और उनका जो विकेट लिया सैम करन ने लिया। एक उम्मीद जगी कि जिसके पास मार्क वुड हो, क्रिस वोक्स हो, यानी कि मार्क वुड भाई साहब जो एक सौ तिरपन की स्पीड से गेंद फेंकते हैं, एक सौ तिरपन, एक सौ चौवन, एक सौ उनचास लगातार वो जितनी तेज गेंदबाजी कर रहे थे और उतने धनाधन न्यूजीलैंड के बैट्समैन मार रहे थे, खास करके रचिन रविंद्र और डेविन कॉनवे। विकेट उनका गिरता है जिस तरीके से फिर मोइन अली टीम में आते हैं। लेकिन आप उसके पहले जब देखेंगे उठाकर चीज़ों को, तो जिस तरीके से शुरुआत जो रही इंग्लैंड की वो काफ़ी अच्छी रही, यानी कि शुरुआत उनकी अच्छी रही, लेकिन पूरे टीम में केवल एक बैट्समैन जो रूट, जो काफ़ी लंबे समय से वो आप ये कह सकते हैं कि फॉर्म में नहीं थे, लेकिन कल जिस तरीके से इन्फॉर्म हुए वो और लगभग बहत्तर रनों को उन्होंने पारी खेली, एक सिंगल बंदा अपना दीजिए, बाकी इंग्लैंड की पूरी की पूरी टीम ध्वस्त रही। ध्वस्त रहने के ही नतीजा कि ओवर कॉन्फिडेंस, हम कहते हैं ना कि ज़्यादा विश्वास जो होता है ना वो खुद के लिए आत्मघाती होता है। और कल जो लंबे समय से जो दवा खा रहे थे इंग्लैंड वाले, उसका असर कल देखने को मिला न्यूजीलैंड की बल्लेबाजी में। मैच के बाद इंग्लैंड के जो कप्तान है जॉस बटलर, यानी कि जॉस बास उनको कहा जाता है, उन्होंने ये कबूला भी कि हम न्यूजीलैंड के मुकाबले उतना अच्छा नहीं कर पाए, हम उतना अच्छा गेम नहीं खेल पाए। मानो एक बार लगा भी नहीं कि जैसे न्यूजीलैंड के बल्लेबाज जो है वो वनडे मैच खेलने आए हैं, बिल्कुल नहीं। हर ओवर में दस रन, आठ रन, सात रन, छः रन, यानी कि जो उनका रन रेट था वो रन रेट भाई साहब स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक आठ के ऊपर रहता चला गया। आगे बटलर ने अपने प्रेजेंटेशन में यह भी कहा कि मैच बहुत लंबा है, टूर्नामेंट बहुत लंबा है, हम इसको पॉजिटिव वे में लेके जाएंगे और टीम हमारी अच्छा करेगी। फिलहाल आपको बता दें जिस तरीके से जिस टीम में लॉकी फार्गूसन ना हो, जिनको देखकर विश्व के अच्छे अच्छे बल्लेबाज खौफ खाते हैं, उनके कप्तान केन विलियमसन ना हो, टीम सऊदी ना हो, उसके बाद भी टीम ने इतना दमदार प्रदर्शन किया। रचिन रविंद्र के बारे में एक खास बात आपको बता दें, उन्होंने बताया कि जो मेरा नाम बना है ये सचिन और द्रविड़ के नाम से मिलकर बना, तो मैं काफ़ी भाग्यशाली हूँ कि सचिन और द्रविड़ के नाम से मिलने के बाद मुझे इतना आज यहाँ पे लोग प्यार दे रहे हैं भारत में आके। और जिस तरीके से उन पारी के लिए बता दें आपको, विराट कोहली के बाद दूसरे ऐसे वो बल्लेबाज बन गए हैं जो सबसे कम उम्र में वर्ल्ड कप में शतक मारे हैं, यानी कि डेविन कॉनवे, रचिन रविंद्र दोनों अपना पहला वर्ल्ड कप मैच खेल रहे थे और पहले वर्ल्ड कप मैच में ही दोनों ने गुरु अपना ऐसा जलवा दिखाया ना कि इंग्लैंड ही नहीं जितने भी टीम हैं शायद कल सबके पसीने छूट गए होंगे। लेकिन फिलहाल आज बात की जाए जिस तरीके से आज जो मुकाबला खेला जाएगा पाकिस्तान और नीदरलैंड के बीच, तो बता दें आपको ये मैच हैदराबाद के राजीव गांधी स्टेडियम में खेला जाएगा। वर्ल्ड कप में आज का मुकाबला पाकिस्तान नीदरलैंड के बीच खेला जाएगा। इस मैच में भी काफ़ी अफवाहें हैं, काफ़ी सारी इसमें बातें हो रही हैं कि पाकिस्तान की टीम फॉर्म में नहीं, अगर babar azam को निकाल दिया जाए, यानी कि babar azam इकलौते ऐसे खिलाड़ी हैं उस पाकिस्तान टीम में जिन्होंने सौ वनडे मैचों में बैटिंग की, यानी कि मतलब सौ वनडे मैच खेले हैं। और babar azam जो है अच्छा दमखम भी रखते हैं, जिस तरीके से उन्होंने प्रैक्टिस मैच में, हम चाहे ऑस्ट्रेलिया की बात कर लें, बढ़िया बैटिंग की थी, उन्होंने उनसठ गेंदों पर तिरानवे रन मारे थे। लेकिन जो बाकी और उनकी टीम है, हम चाहे इफ्तिखार अहमद की बात कर लें, इफ्तिखार अहमद ने बढ़िया परफॉर्मेंस किया था लेकिन वो नीदरलैंड के खिलाफ था। जो टीमें और हैं उनके खिलाफ उनका बल्ला नहीं चल रहा है। अच्छा, एक बात होती है शदाब खान की, अगर शदाब खान को आप देखेंगे तो उनका विश्व में मतलब बेहतरीन ऑलराउंडर उनकी गिनती होती है, लेकिन जब से शदाब खान को बताया गया कि भैया आप बैटिंग ऑलराउंडर हो, बॉलिंग उनकी फिस हो गई। और जिस तरीके से देखेंगे आप उस टीम में शाहीन शाह अफरीदी हैं या हारिस रऊफ हैं, उनसे अच्छे अच्छे गेंदबाज कच्चा खा जाते हैं। काफ़ी लंबे समय बाद टीम में हसन अली की वापसी हुई है। ऐसा माना जाता है कि हसन अली लास्ट के ओवर में आके बढ़िया हिट्स लगा सकते हैं, बढ़िया मतलब तेज़ी से रन बना सकते हैं। तो अगर पाकिस्तान को इस मैच को, इस अभियान को शुरुआत करना है तो मेरा जो मानना है कि पाकिस्तान चढ़कर खेले, क्योंकि हैदराबाद की जो पिच है वो बैटिंग पिच है, यानी कि बैटिंग के लिए वो वरदान है। और जो मेरा मानना है कि पाकिस्तान को इसमें चढ़कर खेलना चाहिए और अच्छे मार्जिन से नीदरलैंड को हराना चाहिए, क्योंकि अभी तक दोनों के बीच छः मुकाबले हुए हैं और छः मुकाबले में यानी कि जो जीत प्रतिशत है वो हंड्रेड परसेंट रही है पाकिस्तान की, यानी कि एक भी मुकाबला पाकिस्तान के सामने नीदरलैंड अभी तक जीता नहीं है। लेकिन नीदरलैंड को आप इतना कम में आंक भी नहीं सकते। कभी कभी होता जो छोटी टीमें होती हैं बड़ा उलटफेर वही करती हैं। फिर आगे बात करें कि दोनों टीमों के आंकड़े देखें तो पाकिस्तान काफ़ी ज़्यादा मजबूत है, जबकि नीदरलैंड कमज़ोर साबित हो रहा है या हो भी सकता है। हालांकि क्रिकेट में कुछ नहीं कहा जा सकता। विश्व कप के इतिहास में ऐसा पहला मौका होगा जब ये दोनों टीमें आमने सामने होंगी। हाँ, क्योंकि वेस्ट इंडीज ने वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई नहीं किया तो नीदरलैंड ने क्वालिफाई कर लिया। आप सोचिए कि क्रिकेट इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है कि वेस्टर्न टीम जैसी धाकड़ टीम जो है वो बाहर चल रही है, जिसके पास ब्रायन लारा जैसे बैट्समैन रहे हों, कीरन पोलार्ड जैसे बैट्समैन रहे हों, क्रिस गेल जैसे रहे हों, प्रेजेंट टाइम में टीम बड़ी अच्छी उनकी है, जेसन होल्डर टीम में है, निकोलस पूरन टीम में है, शाई होप टीम में है, तो टीम उनकी बड़ी अच्छी, लेकिन किसी कारणवश आप ये कह सकते हैं कि जो उनको लक्ष्य मिला था वो वर्ल्ड कप में क्वालिफाई करने से चूक गए। आज के इस मुकाबले में दर्शकों की निगाह पाकिस्तान के कैप्टन बाबर आजम पर टिकी होंगी, क्योंकि उनकी अगुवाई में टीम पहली बार विश्व कप में नीदरलैंड से भिड़ेगी। हालांकि कागजों पर नीदरलैंड की टीम जो है पाकिस्तान से काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर नजर आ रही है, लेकिन इस टीम में एक ऐसा खिलाड़ी है जो ज़रूरत के समय अच्छा प्रदर्शन कर सकता है। ऐसे में नीदरलैंड की टीम को बड़ा उलटफेर करने के लिए इरादे से उतरेगी। अगर माने बात हम पिच रिपोर्ट की तो आज का ये मुकाबला Rajiv Gandhi international cricket stadium में खेला जाएगा। यहाँ की पिच की बात करें तो इस पिच पर बल्लेबाजी का बोलबाला रहता है। हमने पहले बताया आपको इस पिच पर बल्लेबाजी का बोलबाला रहता है, यानी कि अगर चढ़कर खेलते हैं बाबर आजम, इमामुल हक। अच्छा हाँ, इमामुल हक का भी एक बढ़िया फैक्टर है टीम में। वैसे तो उनका एवरेज जो है फिफ्टी प्लस है, लेकिन स्ट्राइक रेट से कहीं ना कहीं जो उनका, वैसे तो इमामुल हक का एवरेज फिफ्टी प्लस है, लेकिन बात की जा, जाती है जब आपको तेज गति से रन बनाना होता है तो उसमें कहीं ना कहीं वो धोखा खा जाते हैं, वो खुद को फिसलती नजर आते हैं, क्योंकि उनका जो स्ट्राइक रेट है वो अट्ठासी का है और भारत जैसी सपाट पिचों पर अगर आपको दौड़ना है तो अट्ठासी से काम होने वाला नहीं है। ऐसे में अगर पाकिस्तान पहले बल्लेबाजी करने उतरती है तो एक बड़ा स्कोर खड़ा कर सकती है। दूसरी पारी की बात करें तो गेंदबाजों के सामने समस्याएं खड़ी हो सकती हैं। दूसरी पारी में ओस पड़ने की वजह से गेंद हाथ से छूटने लगती है, जिससे बल्लेबाज को बल्लेबाजी करने में आसानी होगी। अच्छा, भारत में आप देखेंगे जिस तरीके से शाम को ओस पड़ती है, क्योंकि अक्टूबर नवंबर का महीना है, तो इसके लिए आईसीसी ने भी बीसीसीआई से एक विनती की थी, बाबू अपने यहाँ जरा देख लेना, जो आपके यहाँ ओस गिरती है उसकी समस्या कुछ कम की जाए, यानी कि जो रोलर रहेंगे या जो आप कह सकते हैं ग्राउंडमैन रहेंगे उनको काफ़ी मशक्कत करनी पड़ेगी। अगर यहाँ की पिच की औसत की बात करें तो लगभग दो सौ अस्सी या दो सौ नब्बे तीन सौ करीब रन बन सकते हैं, लेकिन जो क्रिकेट फैंस हैं उनको आज उम्मीद कुछ ज़्यादा रहेगी। उनको उम्मीद रहेगी बाबर आजम से, उनको उम्मीद रहेगी इमामुल हक से, उनको उम्मीद रहेगी शादाब खान से, उनको उम्मीद रहेगी इफ्तिखार अहमद से। यानी कि टीम अगर मिलकर खेलती है तो नीदरलैंड के खिलाफ बड़ा मुकाबला खड़ा कर सकते हैं ये, और जो इनके गेंदबाज हैं वो भी बढ़िया परफॉर्मेंस कर सकते हैं। आप सब मिलाकर ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान के पास आज ये लास्ट मुकाबला होगा अपने आप को चेक करने के लिए। इसके बाद बड़ी बड़ी टीमों के साथ उनका मुकाबला है, क्योंकि पाकिस्तान इस एशिया कप से पहले एक प्रबल दावेदार मानी जा रही थी वर्ल्ड कप के लिए, लेकिन अब आप देखेंगे टॉप फोर में उनका नाम भी नहीं है। फिलहाल मैच का पल पल का अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप बने रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।